ये तो नसीब की बात है कि अलग-अलग जगा पे आर्टिस्ट होने के नदे परफॉर्म करने को मिलता है तो आज मैं आपको बताऊंगा कच गुजिरात के एक मशूर शहर अंजार के बारे में जितना हो सके मुझे नॉलेज मिला है वहां के बारे में वो मैं आपको दिखाऊ जो मैंने देखी मुंबई से अंजार जाने का रास्ता मेरा बहाया एरपोर्ट था मुंबई से कंडला एरपोर्ट मैं फ्लाइट से गया जिसका डूरेशन था लेड़ गंटा वहां पर पहुंचने के बाद वहां पर मैं ज्यादा शूट इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि ड अंजार की और निकल पड़ा अंजार एक ऐसा शहर है जिसके वारे में इतियास में जो रिकॉर्ड है वो ये कहता है 650 AD में इस शहर का पहला रिकॉर्ड मिलता है लेकिन तीन बड़े अर्थक्विक धरती कम सेहने की वज़े से लिखे हुए सबूत शीला लेक या किसी भी त ये कहा जाता है इस इस दी ओल्डेस्ट टाउन इन दी हिस्ट्री अफ कच इस पर कई राजाओं ने राज्य किया चोहान चालुक्या वागेला चावडा और जाडेजा इन सब लोगों ने इन पर राज किया आखरी रेकॉर्ड जाडेजा का मिलता है लेकिन आखरी अजय पाल जिसको लोकल लेंग्वेज में अजय पाल कहा जाता है इनका वरणन्स जादा मिलता है एक सेलफलेस डेडिकेशन टुवर्ड्स अंजार देने वाले राजा राजा अजय पाल जिनोंने ट्रेड को व्यापार को इतनी जादा बरकत दी प्रोस्परिटी दी कि वि पर पड़ी और यहां पर कई उद्ध हुए और अंजार को कबजा करने की कोशिश की गई और उससे भी बड़ी बात यह है कि खलीफाओं के साथ युद्ध करते हुए राजा अजय पाल जखमी हुए और फाइनली कुछ दिनों के बाद इनकी मृत्य हुई एक यहां पर जुमेही एजय पाल राजा की समाधी है ऐसा कहा जाता है लेकिन लोकल लोगों की मदद लेने के बावजूद मुझे उसका कोई रेकॉर्ड नहीं मिल पाया पंदरा सो पैतालीस में राजा खेंगराज वन ने इस जगा को कच्छ की राजदानी गोशित किया लेकिन फिर आमाता है टिम्बी कोठा जो बीते हुए कल के इतियास की गवाई अभी तक जिन्दा है ओम कालेशवर महादेव राए टेंपल ये एक मंदिर है जो बले ही धरती कम क्यों जिससे डिस्ट्रॉई हुआ है लेकिन फिर लोगों ने बनाया उसके साथ मैक मुर्डोज बंगलो म मैक मुर्डोज एक ऐसी विक्ती थी जो बेसिकली स्कॉटलेंड से थी सत्रा सो पैचपन में उनका जनम हुआ था उनको ब्रिटिशर्स ने कलेक्टर आफ अंजार और ब्रिटिश रेसिडेंट के उपादी दी थी और ये जो पाइरेट्स होते हैं समंदर में हमला करने आते उनके बारे में जो कुफिया जनकारी का काम था उनको दिया गया उन्होंने वहाँ पर आकर भारतिय संस्कृती को अपना लिया उनके घर में उन्होंने लोकल कलाकारों के पेंटिंग्स कलेट करना शुरू किया उनका बंगला एक रिजर्व्ड थिस नाम से आज भी जीवी जीवित है, unfortunately मैं उससे देख नहीं पाया, लेकिन वहाँ पर कहा जाता है कि रामायन की अलिग-अलिग पेंटिंग्स वहाँ पर रखी गई है, वो इतने बारतिय संस्कृति के साथ जुड़ गए थे, कि गाउं के लोग उनको लोकल लेंगविज में भुरिया बावा इस नाम से जानते थे, मादवराय टेंपल में वो रहा करते थे, और उन्होंने बूझ के ओपर कई किताबे लिखी, अठरासो बीज में उनकी मौत हो गई, और वेरना नाम की जगा है, जहा वहाँ पर वेनू दादा का मंदीर है, वहाँ पर वो जाके रुके थे, और ऐसा कहा जाता है कि उनकी मृत्यू वहाँ पर जमीन में धश जाने से हुई, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उनकी मृत्यू कॉलरा से हुई थी, इसी जगा के पास एक आश्चरिकारक जगा है, जो जिसके बारे में कहा जाता है कि आपर एक आटोमेटिक भूंगडो था, याने एक साइरन था, जो सुबह साड़े आड़ बज़े बज़ता था, और रात को साड़े आड़ बज़े बज़ता था, that was the working time of this entire अंजार टाउन, आज भी वो साइरन बज़ता है, ल लेकिन धरती कम के बाद वो बंद हो गया था, यहां पर देखने जैसी और बातों में सबसे प्रमुक है, जेसल तोरल की समाधी, जेसल तोरल की कहानी तो आपको सब को पता है, जो सब लोगों ने सुनी है, और आपको विकीपीडिया पे उस कहानी के बारे में बहुत सारी बाते मालुम पड़ेगी, एक भगत जिसकी पत्नी तोरल, जिससे जेसल जो तो बहुत करूर था, उसे प्यार हो गया, और एक दिन उन्होंने ये तोरी नाम की घोडी जो थी, और तोरल की सुन्दर था, इसके बारे में जानने के लिए, वो आया, और वहां के तबेले में जहां पर तोरी नाम की घोडी बांदी गई थी, अंजान आदमी का तबेले में आना तोरी घोडी को पता चल गया, इसलिए खुंटी या खीला तोड़ कर वो भगत के बाजू में जाके खड़ी रही, और उस वक्त भगत ने फिर उसको पकड़ कर तबेले में बांदा, और वो इतना सहेंशिल था और ताकतवर था कि उसने अपने मूँ से उव भी नहीं निकाली, और फिर जब सारी पूजा खतम हो गई, प्रवचन खतम हो गया, उसके बाद भगत को ये पता चला कि एक व्यक्ती का प्रसाद एक्स्ट्रा बचा हुआ है, जो सर्प्राइज था क् यूज्वली जो भी प्रसाद बनता था, वो ना तो कम पढ़ता था, ना ज्यादा पढ़ता था, तब एले में जाकर जब देखा, तब उनको सत्यता मालुम पड़ी, उन्होंने जेसल के आद से उकीला निकाला, और उसके इसेंशिल ताके उपर कुश होकर उसने कहा, पस दरिया से जाने लगा, तो अचानक तुफान उठा और तुफान में मृत्यू विलकुल सामने दिखने लगा, तब जेसल डर गया, और उसने कहा कि अब मैं क्या करूँ, और उसने तोरल से मदद मांगी, तोरल ने कहा कि तुम अपने किया हुए पापों का प्राइशित करो, जो उसने किया, और उसकी जान बच गए, उसके बाद जेसल पूरी तरह बदल गया, और तोरल के साथ गाओं गाओं में जाकर, वो प्रवचन करने लगा, और ये उसके जिंदगी का एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, आज उन दोनों की समाधी वहाँ पर ह है कि जेसल और तोरल की समाधी के बीच में काफी डिस्टन्स है, जो मैं परसनली जा पाया, इसलिए दिखा सकता हूँ, तो ऐसा कहा जाता है कि हर बार समय समय के साथ में ये दोनों समाधिया करीब करीब आ रही है, और जिस दिन ये दोनों समाधिया एक दूसरे के साथ और एक देश और विदेश में मशूर है, उसी के साथ में यहां की केसर कहरी, छास, कच्छी, खाजा, ये सारी चीज़े हमेशा में हमेशा चर्चा में रहती है, जेसल तुरल समाधी के आसपास आप बहुत सारे तलवार, ढाल और हत्यारों की दूकाने देखेंगे, पहले इनकी जिन्दगी कुछ और थी, लेकिन अब चाइना ने इसके ओपर आकरमन किया है, और लोकल लोगों ने इसके बारे में बताया, कि चाइना के मार चीज़े सस्ती और एट्रेक्टिव होने के वज़े से, ये सारी ट्रेडिशनल हत्यार बनाने की सिस्टम, दीरे दीरे ख पतम होती जा रही है, ये सारी तलवारे पहले नाना रेहा नाम के गाउं में बनती थी, जहां पर कम से कम सो परिवार हुआ करते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब ये बिजनस डाउन फॉल में है, मगर बड़ी बड़ी इंडस्रियल कंपनिया अब यहां पर कूच कर रही है, इसलिए आने वाले दिनों में अंजार is going to break all the records, अंजार की और एक खासियत है कि अंजार में पैदा हुए है, कई परिवारों में से, बहुत सारे परिवार ऐसे हैं, जिनोंने भारत में और विदेश में जबरदस्त नाम कमाया है, और आज वो एक बहुत प्रोमिन financial sector में बहुत प्रोमिनेंट नाम से जाने जाते है, यह अंजार शहर जिसको शत शत प्रणाम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और ऐसी अलग-अलग जगाओं के बारे में मैं आपको बताता रहूँगा, और इसके बाद मैं कुछी दिनों पहले गया था आफरिका के एक आइलेंड मेडगैसकर में, तो मेरा अगला वीडियो होगा मेडगैसकर इस देश के ओपर